नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल commercehix में। सबसे पहले तो मैं आप सबको एक ऐसी न्यूज़ देने वाली हूँ जो मैं हमेशा बोलती रहती हूँ कि हमने आगे लंबे टाइम तक बहुत ज़्यादा तैयारी करनी है। दिल्ली बोर्ड की वैकेंसीज निकली हुई हैं हमारी कॉमर्स पीजीटी की, मतलब लेक्चरर्स की काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं, तो हमारे कॉमर्स की भी निकली है, कॉमर्स पीजीटी। अच्छा, उसके अंदर कोई टेट क्वालिफिक जो है टेट क्वालिफाई करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपका जो आपने पीजी किया हुआ है और रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपको बीएड चाहिए, तो वो दोनों चीज़ें तो हैं हमारे पास। तो अभी तो फ़िलहाल हमने करना क्या है, यही करना है कि जो हमारी HTET की तैयारी चल रही है वो करनी है। HTET की कल की लास्ट डेट है, जिसने फॉर्म फिल नहीं किया अभी तक भी कोई रह गया है, फॉर्म फिल कर लो, कल लास्ट डेट है। तो कल ये मत सोचो कि कल देखेंगे साइट बहुत ज़्यादा भारी हो जाती है, फिर आप लोग उसको फिल नहीं कर पाओगे। अच्छा, एक और बात, फॉर्म फिल हो गया, सब कुछ हो गया, जोरों शोरों से तैयारी इसकी करनी है एक बार। उसके बाद जब आप लोग HTET दे के आओगे वो क्लियर हमारा होगा, हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा। फिर आपने पीजीटी की तैयारी करनी है। पीजीटी के लिए जो वैकेंसीज निकली हुई हैं, है तो टेम्पोरेरी, लेकिन फिर भी अगर हम लोगों का वहाँ भी सिलेक्शन हो जाता है तो वो भी बहुत बढ़िया है, ठीक है। और उसके बाद आगे अपने यहाँ पे हरियाणा में भी वैकेंसीज निकलेंगी, प्लस में अपना NVS है, DSSB है, KVS है, सबकी तैयारी जोरों शोरों से करेंगे। एक एक टॉपिक उठाएंगे और डिटेल में करते जाएंगे। तो जुट जाइए, फॉर्म आप लोग भर दीजिए। और तैयारी तो देखो साथ साथ रिवीजन चल रही है, MCQs चल रहे हैं, एक आधा टॉपिक मैं बीच बीच में करवाती रहूँगी और लाइव क्लासेस हैं वो भी चलती रहेंगी आपके बीच में। जब भी मुझे टाइम लगेगा तो हम लोग लाइव ले लेंगे, नहीं तो रिकॉर्डेड चलेगा। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर से है। कैपिटल स्ट्रक्चर मैंने अभी रिसेंटली आपको टॉपिक कराया है, अगर जिसने नहीं देखा हुआ तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, उसके अंदर कैपिटल स्ट्रक्चर के बारे में मैंने पूरा डिटेल में बताया हुआ है कि क्या एमएम थ्योरी है, क्या है सारा अच्छे से, बिल्कुल आप लोग उसको देख लीजिएगा। उसके अंदर जैसे एनआई थ्योरी है और एनओआई है, नेट इनकम, नेट ऑपरेटिंग, एक एमएम की है। एमएम क्या कहता है, एमएम क्या कहता है, उसकी जो कुछ कंसेप्ट हैं, कुछ उसकी कंडीशंस हैं, तो उसमें इसने ये पूछा है कि कौन सा कंसेप्ट नहीं है। एमएम थ्योरी जो मोदिग्लिआनी और मिलर की जो थ्योरी है कैपिटल स्ट्रक्चर के अंदर, उसके अंदर क्या नहीं है, क्या नहीं है। वो कहता है कि सजातीय होमोजीनियस वांट्स, क्या सजातीय वांट्स हैं, मतलब कि हर कस्टमर एक ही बात चाहता है, बिल्कुल चाहता है, ये तो है ही ना। उसके बाद है नो टैक्स, उसकी दो थ्योरीज हैं, एक के अंदर तो क्या है कि टैक्स अवेलेबल है और एक के अंदर टैक्स अवेलेबल नहीं है। तो हम ये मान के चलेंगे कि नो टैक्स वाली थ्योरी तो है एमएम की, तो ये भी आ जाएगी जी। उसके बाद आ गया एक और इन क-, ए, जो हमारा जो कस्टमर है, जो इन्वेस्टर है, जो इन्वेस्टर है और जो मैनेजर है वो रैशनल है। बिल्कुल, अगर हम फंड की मैनेजमेंट कर रहे हैं तो हम भी रैशनल हैं, और जो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करेगा वो भी रैशनल है, वो भी तो सोच समझ के पैसा लगाएगा ना। तो अगला एक और आपका पॉइंट आ गया इनकम्प्लीट मार्केट। इनकम्प्लीट मार्केट तो नहीं है ये वाला, क्योंकि ऐसी तो कोई कंडीशन है ही नहीं। मार्केट तो हमारी हमेशा ही कंप्लीट होगी ना, मार्केट कंप्लीट ही नहीं है तो फिर कैसे हम लोग उसको, अ, इन्वेस्टमेंट करेंगे, क्या हम लोग, कैसे हम लोग डेट, डेट और इक्विटी के बीच में सिलेक्शन करेंगे कि किसमें हम लोग इन्वेस्ट करें। तो इनकम्प्लीट मार्केट जो है वो नहीं है। पूरा डिटेल में मैंने कैपिटल स्ट्रक्चर का आपको टॉपिक करवाया हुआ है, उसमें आप डिटेल में देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है U N C T A D, इसको क्या बोला जाता है, इसकी फुल फॉर्म क्या है। देखिए ये हमारा फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड है। फॉरेन एक्सचेंज के अंदर हमारे जैसे नाफ्टा है और ये अपना U N C T A D है, ये सब क्या है कि डेवलपमेंट एजेंसीज हैं, डेवलपमेंट कंपनीज हैं जो हमारे विदेशी व्यापार को बढ़ाती हैं। तो उनमें से एक ये है, इन सब की आपको फुल फॉर्म जो है ना वो याद कर लेनी है। जैसे कि पिछली बार एक बार मेरे ख्याल में I R D A की फुल फॉर्म आई हुई थी, I R B D की फुल फॉर्म आई हुई थी, तो एक बार इसकी फुल फॉर्म आई थी। जितने भी हमारे जो फॉरेन ट्रेड की जितनी एजेंसीज हैं जो हमको हेल्प करती हैं, जो ग्रुप हैं इनके, जिनका जो हमारा जो भारत है वो मेंबर है, तो उन सबको आपने याद कर लेना उसकी फुल फॉर्म। और हो सकता है एक आधे का कोई हेड ऑफिस भी पूछ लिया जाए। तो उसकी फुल फॉर्म क्या है, फुल फॉर्म ही मैं बता देती हूँ आपको। इसकी फुल फॉर्म है जी हमारी United Nations Conference on Trade and Development. यानी कि क्या हुआ कि जो जितनी भी हमारी फॉरेन ट्रेड के अंदर जो कॉन्फ्रेंस होती हैं, जो मीटिंग होती हैं, वो कहाँ होती है, वो इसके ये इस कंडीशन के तहत होती है। ये U N C T A D यानी United Nation Conference Trade and Development, ठीक है, याद रहेगा आपको। फिर अगला आ गया क्रेडिट पॉलिसी। क्रेडिट पॉलिसी को क्या बोला जाता है? क्रेडिट पॉलिसी, क्रेडिट पॉलिसी यानी कि उधार नीति। उधार नीति का मतलब क्या हुआ कि अगर हम बिजनेस करेंगे तो क्या हम कैश में बिजनेस करेंगे या फिर हम उधार में करेंगे। अगर हम उधार में करेंगे तो उधार में करेंगे तो हम कितना पैसा लोगों में बाहर बांटेंगे, मतलब कि उधार कितने टाइम के लिए, क्या कंडीशन होंगी, उनको हम कलेक्ट कैसे करेंगे, वो सब ही होगा। तो अब ये ये कहते हैं कि उधार जो नीति बनाई है ना बिजनेस के लिए, उसमें क्या-क्या कंडीशन है वो हो सकती हैं या नहीं हो सकती। तो ये कहते हैं कि कौन सी रिलेटेड नहीं है क्रेडिट पॉलिसी के अंदर, कौन सी जो कंडीशन है या पॉइंट है वो नहीं है। तो सबसे पहले है जी कंडीशन ऑफ सेल। नेचुरल सी बात है, अगर हम क्रेडिट पॉलिसी बना रहे हैं तो हम उधार किस पे देंगे? जब हम कुछ सेल करेंगे, जब हम कुछ सेल करेंगे तभी तो हम उधार बेचेंगे ना, उसी की तो हम नीति बना रहे हैं क्रेडिट पॉलिसी। हम कुछ सेल करेंगे तभी तो हम उधार की पॉलिसी बनाएंगे। तो सेल की जो कंडीशंस हैं, कंडीशन मतलब कि सेल की क्या-क्या शर्तें हैं वो तो आएगी आएगी, ठीक है, ये तो है। फिर उसके बाद आ गया क्रेडिट एनालिसिस। अगर हम कुछ माल बेच रहे हैं तो हमें क्रेडिट एनालिसिस भी तो करना पड़ेगा कि हाँ जी हमने इतना सामान बेचा, अगर हम नकद बेचते हैं तो हमें मान लो दस हज़ार का प्रॉफिट होता है, और अगर हम उधार बेचते हैं तो हमें एक लाख का प्रॉफिट होता है, क्योंकि मार्केट जो है वो क्रेडिट पॉलिसी के ऊपर ही चलती है। बिल्कुल, तो हम दस हज़ार चाहेंगे या हम एक लाख चाहेंगे, हम तो एक लाख रुपए चाहेंगे, तो इसका मतलब हमें क्रेडिट पॉलिसी बनानी पड़ेगी, बिल्कुल बनानी पड़ेगी। फिर क्या है जी, कलेक्शन पॉलिसी। हमने किसी को माल बेच दिया क्रेडिट पे, बिल्कुल बेच दिया, अगर हमने उसको माल बेचा है तो हम बदले में क्या चाहते हैं, पैसा वापस भी तो चाहते हैं ना। ये तो नहीं है ना कि हमने दस लाख का माल बेच दिया और दस लाख रुपए छोड़ दिए, छुट्टी। हम उसे कलेक्ट करेंगे, फिर हम परचेज करेंगे, फिर दोबारा से सेल करेंगे, तो ये भी आएगा, कलेक्शन पॉलिसी भी आएगा। अगला आ गया मार्जिनल पॉलिसी। मार्जिनल पॉलिसी कैसे हो सकता है? क्या वो क्रेडिट पॉलिसी का भाग है? नहीं। मार्जिनल का मतलब क्या होता है? सीमांत दर। सीमांत दर होती है, सीमांत बोला जाता है जिसको, कि हम एक चीज की प्रोडक्शन कर रहे हैं, एक रुपया कॉस्ट आई, पांच रुपये कॉस्ट आई अगली की, तो दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो दूसरी की कॉस्ट आ गई। जैसे जैसे हम लोग यूनिट बढ़ाते जाएंगे कॉस्ट चेंज होती रहेगी तो वो निकलती रहेगी। ये तो मार्जिनल होता है, ये कैसे आ सकता है? नहीं आएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा। आ गया समझ में आपको?
आपके अब कंसेप्चुअल बेस के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, तो थोड़ा सा ये नहीं है कि हर थ्योरी आपको करवाई जाए तो ही आप करोगे, आपको थोड़ा सा दिमाग तो खुद को भी लगाना पड़ेगा कि अगर उधार पॉलिसी है तो मार्जिनल पॉलिसी तो कहाँ से आ जाएगी बीच में, मार्जिनल का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। ठीक है, क्लियर है। फिर आ गया जी फैक्टर अफेक्टिंग, फैक्टर अफेक्टिंग, ये लगभग जो क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ 2018 में आए हुए हैं आपके, ठीक है। 2018 में जो हमारा जनवरी में पेपर आया था, लगभग क्वेश्चन वही वाले हैं सारे के सारे। अब आ गया जी फैक्टर अफेक्टिंग प्राइसिंग पावर। जब हम कोई भी सामान खरीदने जाते हैं तो हम सबसे पहले अपना बजट देखते हैं। बजट देखते हैं क्या कि हम कितने का सामान खरीद सकते हैं, तभी हम उस दुकान के मुताबिक ही चढ़ते हैं। बहुत बार देखा होगा आप लोग खुद भी कभी मार्केट गए हैं तो अब मार्केट में जाने के लिए जब आप देखते हैं कि ये मीडियम सी दुकान है, बिल्कुल सामान सही मिल रहा है, तो आप सोचेंगे हाँ ठीक है। आपकी जेब अगर बहुत ज़्यादा पैसे आपकी जेब में रखे हुए हैं और आप उसको सामान को खरीद रहे हैं, आपकी पोजीशन बहुत अच्छी है, तो आप छोटी मोटी शॉप पे नहीं जाएंगे, आप सीधा शोरूम पे जाएंगे। आप कहेंगे हाँ जी मुझे तो पाँच हज़ार से कम की तो जैकेट चाहिए ही नहीं, मुझे तो पाँच हज़ार से कम का कोई सूट चाहिए ही नहीं, मेरा तो बजट बहुत अलाउ करता है। और एक मीडियम फैमिली का दोस्त आपका साथ में है, वो क्या कहेगा, भाई मेरा तो इतना बजट नहीं है, मेरे पास तो इतनी पावर नहीं है, मैं तो कम वाले पे जाऊंगा, मीडियम वाले पे, ना बिल्कुल सस्ता ना बिल्कुल महंगा। तो वो जो परचेजिंग पावर है उसे बोला जाएगा कैपेसिटी, परचेजिंग पावर। आप कितने टाइम कैसे आप परचेज कर सकते हो, उसको अफेक्ट कौन करेगा, कौन अफेक्ट करेगा, मतलब ऐसी कौन सी शक्ति है, ऐसी पावर है जो उसको अफेक्ट करेगी, क्या है जी। अब इसके अंदर क्वेश्चन पूछा गया आपका, क्या फाइनेंशियल एनवायरनमेंट, क्या नेचुरल एनवायरनमेंट, फिर आगे आ गया इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट या पॉलिटिक्स। नेचुरल सी बात है, नेचुरल एनवायरनमेंट हमें कैसे इफेक्ट करेगा। मान लो आज मौसम बड़ा ही अच्छा चल रहा है, तो क्या हम महंगा सामान खरीद लेंगे? मतलब नहीं है। हमें क्या मतलब है, हमें तो हमारी जेब देखनी है। इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्री सेक्टर बहुत ज़्यादा आगे जा रहा है, बहुत ज़्यादा। पता लगा कि हम ना इंडस्ट्रियल एरिया में जा रहे हैं, इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है, तो क्या हम सामान ज़्यादा खरीदना शुरू कर दें? हमें क्या फ़र्क पड़ेगा उससे? नहीं होगा। तीसरा पॉलिटिक्स, राजनीति में बहुत ज़्यादा उछाल आ गया, राजनीति में उछाल आ गया तो हमें उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? हम क्या महंगा सामान खरीदने लगेंगे? नहीं, 2000 वाली जैकेट है ना 5000 में खरीदेंगे, नहीं। अगला जो इफेक्ट है वो है फाइनेंशियल। बिल्कुल हमारे पास 10,000 है, हम 1000 का सामान आसानी से खरीद सकते हैं। 1 लाख रुपया है, 10,000 का सामान आसानी से खरीद सकते हैं। कैपेसिटी बढ़ गई हमारी, हमारे पास पैसा ज़्यादा आ गया, तो हमारी जो फाइनेंशियल पोजीशन है, हमारा जो फाइनेंशियल एनवायरनमेंट है, वो कैसे किसको अफेक्ट करता है? परचेजिंग पावर को। ये आपका आंसर जो है वो टिक हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आई आपको?
फिर उसके बाद अगला है जी आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लगभग आप पिछले जितने भी पेपर मैं आपको अभी भी जो टॉपिक करा रही हूँ ना, आप खुद कहोगे मैडम आप वो टॉपिक तो रिपीट कराते जा रहे हो, क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं तो हमें कराने पड़ेंगे ताकि वो टॉपिक आपके बिल्कुल पक्के हो जाएं। देखिए अब एक आ गया जी आपका प्रोडक्शन एंड मार्केटिंग। प्रोडक्शन भी करना चाहते हैं हम और मार्केटिंग भी करना चाहते हैं। उसको करने के लिए, उसको करने के लिए जब हम फॉरेन मार्केट में जाते हैं, मतलब कि हम प्रोडक्शन भी करें और मार्केटिंग भी करें और कहाँ घुस जाएं, विदेशों में, फॉरेन में, तो उस टाइप की जो मार्केटिंग है उसको हम लोग क्या कहेंगे, मतलब कि उस तरह की जो पॉलिसी है, उस तरह का जो बिजनेस है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे हम? लाइव लाइन एक्सटेंशन, इसका मतलब है रेखा विस्तार, ज्वाइंट इंडस्ट्री, मैनेजमेंट इंडस्ट्री या फिर एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट का मतलब है निर्यात। निर्यात तो नहीं है, हम घुस रहे हैं, हम मार्केटिंग कर रहे हैं। निर्यात का मतलब क्या होता है, हम फॉरेन में प्रॉफिट मोटिव से सामान भेज बेचते हैं, सिर्फ प्रोडक्शन नहीं, सामान देंगे। मैनेजमेंट, मैनेजमेंट तो हो ही नहीं सकती। लाइन एक्सटेंशन, लाइन एक्सटेंशन तो हमारी क्या होती है, जिसके अंदर हम लोग तो अपनी ऑर्गेनाइजेशन को जब बढ़ाते हैं, अपने स्टाफ को अच्छा लेवल बढ़ाते हैं तो होती है लाइन एक्सटेंशन, तो लाइन भी नहीं है। ये कौन सा है? ज्वाइंट इंडस्ट्री, संयुक्त उद्यम, संयुक्त उद्यम बोला जाता है इसको, यानी कि एक बिजनेस के साथ हम दूसरा बिजनेस करेंगे, प्रोडक्शन भी करेंगे, मार्केटिंग भी करेंगे, फॉरेन में करेंगे, अपने देश के साथ साथ, ठीक है। ये हो गया जी आपका। उसके बाद एक और क्वेश्चन है आपका, जो एरर है हाइपोथीसिस में। हाइपोथीसिस का भी मैंने आपको टॉपिक कराया है। आपको अगर आप मेरे साथ नए जुड़े हैं तो पिछली सारी वीडियोस देखेंगे तो लगभग मैंने ये टॉपिक सारे कराए हुए हैं, तो आप उनको देख लीजिएगा। हाइपोथीसिस, उसके अंदर मैंने एरर वन और एरर टू जो है वो करवाई हुई है, type one error, type two error जिसको बोलते हैं, त्रुटि का जो वन और टू प्रकार है। देखिए हमेशा याद रखना, जो राइट है, राइट है वो नंबर वन है और जो रॉन्ग है वो नंबर टू है। ये चीज़ हमें सबको पता है। हम हमेशा कहते हैं ना, हम तो एक नंबर का काम करते हैं, यानी हम सही काम करते हैं। हम तो, ये बंदा तो दो नंबर का काम करता है, दो नंबर ही है, ये रॉन्ग है। अब राइट को रिजेक्ट कर दिया, राइट और रिजेक्ट, आर और आर, दो आर हो गए तो नंबर वन, टाइप वन मिस्टेक है। रॉन्ग है यानी दो नंबर हो गया, लेकिन फिर भी हम उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, हाँ ठीक है, दो number, type two error. Mind में बिल्कुल सेट कर लेना, क्वेश्चन घुमा फिरा के आ जाता है। राइट एक number, right reject, wrong दो नंबर, रॉन्ग एक्सेप्ट दो नंबर मिस्टेक। तो अब ये क्या कह रहा है, राइट भी है और रिजेक्ट भी है, टाइप वन है, टू है, टी टेस्ट है, काई टेस्ट है, कंफ्यूज कर रहा है इसमें आपको। वन और टू को याद रखना है, टाइप वन एरर हमारी बिल्कुल ठीक है। समझ में आ गया आपको? चलिए अब एक और क्वेश्चन है आपका रिक्रूटमेंट का। एचआरएम के भी क्वेश्चन आते हैं आपके, मैनेजमेंट के भी आते हैं, बहुत क्वेश्चन आते हैं, थ्योरेटिकल पार्ट बहुत आता है आपका, बहुत कंसेप्चुअल जितने क्वेश्चंस हैं। देखिए रिक्रूटमेंट क्या होती है, भर्ती होती है। एक बार ये क्वेश्चन आया भी हुआ था, वो भी मैं साथ साथ करा देती हूँ कि रिक्रूटमेंट हमारी कौन सी पॉलिसी है, मतलब कि हमारी नेगेटिव है या पॉजिटिव है। रिक्रूटमेंट भर्ती हमारी कौन सी है, हमारी सकारात्मक है, पॉजिटिव, नेगेटिव या फिर कोई भी नहीं, तो हमारी पॉजिटिव है। और अगर इसका उल्टा आ जाए छटनी, छटनी जिसे हम लोग स्क्रूटनी बोलते हैं, स्क्रूटनी क्या है, छटनी क्या है, नेगेटिव है। क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है पिछले सालों में, देख लीजिएगा बेशक आप तेरह चौदह में बहुत बार आया हुआ है। भकरी सॉरी भर्ती कौन सी पॉलिसी है हमारी सकारात्मक, और छटनी कौन सी है नकारात्मक। अब इसके अंदर आ गया भर्ती। जब हम, नेचुरल सी बात है, हम जब किस अपने इंडस्ट्री के अंदर किसी नए पर्सन को शामिल करते हैं तो वो पॉजिटिव ही होगा, और जब हम निकालने की कोशिश करते हैं तो वो नेगेटिव है। अब इसके अंदर भर्ती के अंदर ये होता है, एक तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, एक इनडायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। तो ये कह रहा है कि आप इनडायरेक्ट इसमें से कौन सा मोड है, मतलब कि आप ये बताओ कि इसने चार मोड बता दिए, इनमें से कौन सा डायरेक्ट है और कौन सा इनडायरेक्ट है। पहले तो आप ये देखिए कि डायरेक्ट कैसे और इनडायरेक्ट कैसे। जब हम जब हम खुद जाके पर्सन्स के पास जाके मतलब कि मिलते हैं या कुछ करते हैं, डायरेक्ट अपने एम्प्लॉयज़ से मिलके, जैसे मान लो मैंने बोला अपने एम्प्लॉयज़ को कि कोई अच्छा सा पर्सन हो ना कोई, तो एक और हमने हायर करना है, लेके आना, वो क्या हो गया रेफर्ड एम्प्लॉय। या फिर कोई एम्प्लॉय आया और उसने बोला कि भी मेरे पास एक मेरा दोस्त है वो भी काम करना चाहता है, रख लें उसको, रख लो, डायरेक्ट है, बिल्कुल सही है।
एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, उसके बाद आ गया एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का मतलब क्या हुआ कि हम लोग रोजगार कार्यालय के अंदर गए, अपना नाम लिखवा के आ गए कि हमें तो ये चाहिए। कंपनी वाले आए, उन्होंने हमारा इंटरव्यू लिया, हमें पसंद किया और हमें रिक्रूटमेंट दे दी, भर्ती दे दी। डायरेक्ट है, हमने नाम लिखवाया, कंपनी वालों ने हमें हायर कर लिया। कैंपस रिक्रूटमेंट सेम वही है, हम लोग किसी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, हमने बढ़िया अपनी ट्रेनिंग व्रेनिंग ले रखी है, सब कुछ है, कंपनी वाले आए, उन्होंने हमारा इंटरव्यू लिया और हमें सेलेक्ट कर लिया, डायरेक्ट है, बिल्कुल ठीक है। अब ये आ गया एडवर्टीजमेंट। हमने एडवर्टीजमेंट दे दी, हम कंपनी के मालिक हैं, हमने ऐड दे दी कि भी हाँ जी हमें कम से कम सौ बंदे चाहिए। अब सौ के सौ बंदे आ रहे हैं, फिर हम इंटरव्यू लेंगे, कहाँ कहाँ से आ रहे हैं पता नहीं, कौन सी अखबार देख देख के आ रहे हैं। जब हम पूछते हैं आपको किसने बताया हमारे बारे में, कहा हमने तो जी ऐड देखी थी। इनडायरेक्ट है वो, ठीक है, इनडायरेक्ट रिक्रूटमेंट। बात समझ में आई कैसे डायरेक्ट होगा कैसे इनडायरेक्ट। खुद आएंगे एम्प्लॉय, सेलेक्ट करके जाएंगे, वो आ गया। एक पर्सन ऐड पढ़ के किसी और मोड से आ रहा है, वो इनडायरेक्ट है। अगर आपको मेरा ये सेशन पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप जितने भी आपके मित्र हैं जो कॉमर्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो पीजीटी के लिए यूपी टीजीटी है, चाहे कॉमर्स के लिए पीजीटी है, केवीएस है, एनवीएस है, नेट, एसटेट, जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, तो आप उनको अपनी ये वाली वीडियो शेयर कर सकते हैं। चलिए, राइट ऑफ लॉस्ट कैपिटल। अगर हम अगर हम किसी कारण से हमारी कैपिटल डूब गई, नुकसान हो गया, अब हम उसको राइट ऑफ कर रहे हैं। मान लो हमने पाँच लाख रुपए लगाए, हमें लॉस हो गया, हम खोई हुई पूंजी को राइट ऑफ करना चाहते हैं, तो वो क्या, किसका उदाहरण है? क्या हमने कैपिटल को चेंज किया, क्या हमने कैपिटल को डिक्रीज किया, क्या हमने रिजर्व कैपिटल को छेड़ा, या कुछ भी नहीं किया? ये किसका एक एग्जाम्पल है? खोई हुई पूंजी को अगर हम खत्म कर दें, खत्म करना मतलब राइट ऑफ करना, तो वो किसका उदाहरण है? वो उदाहरण है, क्या हम पूंजी बदल रहे हैं, क्या हम रिजर्व कैपिटल को बदल रहे हैं, या कुछ नहीं कर रहे, या फिर हम डिक्रीज कर रहे हैं कैपिटल। कैपिटल डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि हम राइट ऑफ करेंगे तो डिक्रीज, कैपिटल को कम कर देंगे, वो राइट ऑफ हो जाएगी। ठीक है, बात समझ में? कैपिटल तो डूब ही चुकी है तो राइट ऑफ करो, कैपिटल को कम कर दो।
फिर आ गया जी कॉस्ट अकाउंटिंग। कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है, हमें जब हम किसी सामान का प्रोडक्शन करते हैं उसकी कॉस्ट के बारे में बताती है कि हमारी जो मान लीजिए हम लोगों ने क्या किया, बीस आइटम, बीस आइटम बनाई और उसकी कॉस्ट आ गई जी दो सौ रुपये, दस रुपये पर आइटम। तो कॉस्ट अकाउंटिंग बताएगी हमें कि हाँ जी आपने बीस आइटम करी, दो सौ रुपये के हिसाब से टोटल कॉस्ट हो गई और दस रुपये पर यूनिट आपकी कॉस्ट है। अब मैं कितने में सामान बेचूं, मैं बारह में बेच दूं? हाँ बारह में बेच सकते हो आप, दस के बाद चाहे ग्यारह में बेचो, बारह में, तेरह में आपको प्रॉफिट होगा। अगर आप ग्यारह, दस से कम में नौ में बेचते हो तो आपको लॉस होगा। ये कॉस्ट अकाउंटिंग बताता है, ठीक है। तो अब ये कह रहा है कि कॉस्ट अकाउंटिंग क्या नहीं बताता, फिर प्रोडक्शन कॉस्ट बिल्कुल बताएगा, सेल वैल्यू बिल्कुल बताएगा, इंडेक्स वैल्यू, इंडेक्स वैल्यू क्या होता है, लिस्ट प्राइस की तरह होता है। मान लीजिए हमने जैसे दस रुपये का सामान यूनिट हमारी कॉस्ट है और हमने ग्यारह रुपये, मतलब पंद्रह रुपये रख दी लिस्ट प्राइस, ये हमारी जो रेट है अभी हम पंद्रह रुपये है, और हम क्या करेंगे, जो हमारा जो होलसेलर है उसको हम तेरह रुपये में बेच देंगे, वो चाहे पंद्रह में बेचे, पंद्रह से ज़्यादा नहीं बेच सकता, तो वो इंडेक्स प्राइस होता है, एक लिस्ट प्राइस कह सकते हैं उसको। तो कॉस्ट अकाउंटिंग बताता है उसको, बिल्कुल बताता है। लेकिन अब क्या हम किसी चीज़ का पूर्वानुमान लगाएं कि नकदी का पूर्वानुमान, कैश फोरकास्टिंग कॉस्ट अकाउंटिंग बताएगा कि अब हमारे गले के अंदर ना इतने पैसे मिलेंगे। बिजनेस तुम कर रहे हो, मैं तो कॉस्ट बताऊंगी, मुझे क्या पता कि आपके गले में कितने पैसे मिलेंगे आज के टाइम में। तो कैश फोरकास्टिंग नहीं हो सकती, ये कॉस्ट अकाउंटिंग का पार्ट नहीं है, यही ये पूछ रहा है। कर दो इस पर टिक, ठीक है, क्लियर है। चलिए अगला पॉइंट। जब आप पहले तो जब आप एटीएम में पैसे निकलवाते थे ना दस हजार से ऊपर, तो कोई ओटीपी नहीं आता था। आजकल ओटीपी बहुत आता है, बहुत ज़्यादा घपले होने लग गए तो ओटीपी आने लग गया। और आप कोई भी फी पे करते हो, अभी आप जैसे HTET की आपने फॉर्म भरा होगा तो आपसे ओटीपी पूछा होगा अगर आपने नेट बैंकिंग की है तो। तो ये ओटीपी है क्या, क्या है ये OTP? Owner trading password, one time pin code और ट्रांजैक्शन, या फिर वन टाइम पासवर्ड। ओ का मतलब वन, टी का मतलब टाइम, पी का मतलब पासवर्ड।
वन टाइम पासवर्ड, कितना आसान क्वेश्चन है। ऐसे ऐसे आसान क्वेश्चन भी आते हैं आपके, बिल्कुल आसान आ जाते हैं। कई बार हम सोचते हैं ये क्वेश्चन भी आ सकता है क्या, बिल्कुल आ जाता है। अच्छा, उसके बाद है हमारा फिलिप कोटलर। कल भी आया था ये वाला क्वेश्चन, रट लो कि फिलिप कोटलर क्या है, मार्केटिंग के एक्सपर्ट हैं। और, और कल वाले में तो था कि मार्केटिंग की, अब इसने दिया क्या क्या है, क्या है ये? प्रोडक्शन चॉइस की थ्योरी दी है, पी मार्केटिंग जो पी फोर है वो दी है, कंज्यूमर नीड की दी है या कोई भी नहीं दी। तो नेचुरल सी बात है, हमें पता है फिलिप कोटलर जिन्होंने पी फोर मार्केटिंग, मार्केटिंग की सबसे बड़ी थ्योरी इसी ने तो दी है ना मार्केटिंग की, P four, P four price, place, production, ये है ना चौथा पी। आप कमेंट में करके बताना मुझे फटाफट से वीडियो देखने के बाद कि चौथा पी कौन सा है, प्रोडक्शन है, परचेज है, क्या है? प्राइस हो गया, प्लेस हो गया, प्रोडक्शन हो गया, चौथा पी कौन सा है? ठीक है, बताइएगा। ये कुछ पॉइंट्स थे, कुछ MCQs हैं जो आपको हेल्प करेंगे आने वाले पेपर के लिए। पिछले हैं, साथ साथ मैंने कुछ पॉइंट और भी बताए हैं आपको, इसमें से क्वेश्चन अगर आपका आता है तो मेरे हिसाब से तो अब गलत नहीं होने वाला। तो इस तरह से सीरीज चलती रहेगी, दस दस बारह बारह क्वेश्चन हम लोग करेंगे और उससे रिलेटेड टॉपिक भी करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। पसंद आ रही है तो वही लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए अगर आपको हेल्प मिल रही है तो। मिलते हैं अगले सेशन में अगली वीडियो के साथ।